पूर्डियो जंग स्टाज कर सकते हैं यहां के नोगोंने अलगला कंपनि से बात करके रखी और उनके सीट अपने कार्ट पर फिरके से ही रुतयारे तक चार्ज करते हैं और इस मशीन को इसके फैमिली मेंबर का हर इंसान चलाता है और 8 घंटे काम करके 10-15 जार स्विक्स बड़ी असानी से काट लेते हैं और दोस्तों विडियो में जो प्रिंटर सीट कट रही है वो पेपर कप के ब्लैंक है यानि इसी कटे हुए ब्लैंक की मदद से पेपर कप त्यार होते हैं चलिए दोस्तों पहले हम जानते हैं कि बॉक्स त्यार होते हैं और उसके लिए सबसे पहले पेपर की सीट्स पर प्रिंटिंग की जाती है अगर प्रिंटर बॉक्स बनाने हैं तो और फिर printed seats को इस machine के जरीए उसे उस box के size में काट लिये जता है और दोस्तों अगर आपको printed box बनाने हैं तो printing आप कहीं बाहर से भी करा सकते हैं इससे आपके printing के setup का सारा कर्चा बच जाएगा और छोटे और medium level के business man ऐसा ही करते हैं और business चल जाने के बाद आप printing machine भी खरी सकते हैं और वहीं plain box बनाने के लिए paper के seats को directly उसे इस machine के जरीए काट लिये जता है और काटे हुए paper को fold करने के बाद box त्यार कर लेते हैं जैसे दोस्तों example अगर हम seat box का ही ले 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 तो इस machine के जरीए इसे बनाना काफी असान है और इसी तरह हम इस machine की मदद से और भी तरह के box बना सकते हैं हमें machine में keyword die ship करनी होती है और paper seat को इस machine में डालना होता है और उस die की मदद से ये machine paper seat को box के अकर में काट देती है जैसा कि आप तो वीडियो में दिख रहा है ऐसे box हमारे या साधी party function में बहुत जादा यूज़ किया जाते हैं या फिर हम अलग-अलग hotel, restaurant, sweet shop, bakery shop से order ले उनके brand के box त्यार कर सकते हैं या स्विलिट box के अलावा और भी अलग-अलग तरह के box इस machine के द्वारा बना market में बेश सकते हैं दोस्तों अगर आप थोड़ी marketing के ध्यान दे और कुछ अच्छे customer बना ले अपनी local market में तो आप बहुत जल्द अपने business को grow कर सके हैं और उसके लिए आपको उनकी requirement पता करनी होगी और उसके हिसाफ से box को त्यार करना होगा और इसके साथी साथ अपने area के wholesaler और distributor से भी contact कर उनके जरिये भी business को promote करना होगा और दोस्तो मेरा अब दावा आएगी थोड़ी सी मेहनत planning और अच्छे marketing के जरिये अब बहुत जल्दी अच्छी कमाई कर सकते हैं और दोस्तो अब बात करें इससे बनाने में लगने वाले raw materials की तो इसका main raw materials paper है और यह paper आपको बजार में 20 rupees से 40 rupees per kg तक मिल जाएगा और इसे आप अपनी जुरूत के हिसाब से खरीच सकते हैं paper अलग अग जियसे में आते हैं और अगर हम कम GSM वाले paper खरीचते हैं तो वो सस्ते मिलेंगो च्यादर GSM वाले मेहने और हमें जैसा box बनाना हो उस box की quality के हिसाब से यह paper हम बजार से खरीच सकते हैं और नॉर्मली बजार में जो box लिपे हैं वैसे box आप एक केजी paper के जरीए 500 से 750 बना सकते हैं और यही box बजार में 20 पैसे पर पीस से 1 rupees पर पीस के हिसाब से लिपे हैं इसलिए मैंने केवल एक अनुमान बताया है तो यह machine आपको अलगलग production capacity के साथ अलगलग price में मिल जाएगी है और मार्केट में यह machine अलगलग size और production capacity के साथ उतलब्द है जैसे 20 inch into 26 inch, 22 inch into 32 inch, 35 inch into 37 inch, 32 inch into 42 inch या 40 inch into 42 inch और मार्केट में जो machine है, वो एक घंटे में 800 बार पॉंच करने के से लेके 3000 तक पॉंच कर सकते हैं और machine का price भी उसके size और production capacity के हिसाब से कम और ज्यादा होता है इसलिए आप अपने budget की हिसाब से यह machine खरीज सकते हैं और machine में electronic panel लगा होता है जिसके जरी आप पॉंच करने की timing भी set कर सकते हैं कि कितने second के बाद यह machine पॉंच करें और आप इस machine के जरी paper sheets के अलावा रबोर्ट, लेदर, पॉंच रबोर्ट, duplex board, cardboard, PVC और classic seat को भी card सकते हैं अगर बात करें इस machine की training की तो इसे operate करना ज्यादा मुस्किल नहीं है आपको उस दिन की training के बाद इस machine तो बढ़ी असानी से operate कर सकते हैं और नहां से आप यह machine खर देंगे आपको training भी वहीं से मिल जाएगे दोस्तो आपको इस business को शुरू करने में कोई भी दिक्करत आती है या कोई भी information चाहिए तो आप हमसे comment करके भी बता सकते हैं और हम उसका फिलंट reply करेंगे दोस्तो आपको इस business से जुड़ी कोई भी information चाहिए तो आप हमसे comment करके भी पूर सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही, उमीद करता हूँ कि आपके वीडियो जुरू पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नहीं बिजनेस आडियास पूचे सबसे पहले आपके पास